नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Acchi Tips में बहुत बहुत स्वागत है। एक इलायची आज रात तकिए के नीचे रख कर सोएं, फिर जो होगा वह खुद देख लेना। ऐसा क्या होगा ये जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों कृपया वीडियो को आखिरी तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, इस वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक आदि पर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और हमारे इस YouTube channel Acchi Tips को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का आइकन आता है उस पर भी क्लिक कर लेना, नए नए वीडियो सबसे पहले देखते रहने के लिए। तो चलिए बिना समय को नष्ट किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अक्सर कई बार ऐसा होता है कि हमें रात को सोने में परेशानी होती है और जिसके कारण हम अच्छी नींद नहीं ले पाते और दिन भर टेंशन में रहते हैं। वैसे तो नींद ना आने के कई कारण हो सकते हैं। सोते समय दिशा का भी ख्याल रखा जाता है, लेकिन गलत दिशा में सोना भी अच्छी नींद न आने का कारण बन सकता है। ये भी हो सकता है कि रात में सोते समय आपके आसपास नकारात्मक ऊर्जा हो जो आप पर मानसिक तनाव बनाए रखती हो। तो आइए दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं इसे दूर करने के उपाय। नंबर एक, तांबे के बर्तन का उपाय। यदि आपको नींद में डर लगता है या नींद नहीं आती है या फिर बार बार रात में नींद खुल जाती है तो तांबे के एक बर्तन में पानी भरकर रात को रख लें और सुबह पेड़ में डाल दें। ऐसा इसलिए क्योंकि तांबे के बर्तन में एक ऐसी शक्ति होती है जो नकारात्मक शक्तियों को अपनी ओर खींच लेती है। नंबर दो, पाँच से छः छोटी इलायची। अगर आप सोते समय तकिए के नीचे पाँच से छः छोटी इलायची अपने तकिए के नीचे रख लेंगे तो ऐसा करने से आपको अच्छी नींद आएगी, नींद बीच में टूटेगी नहीं और साथ में आपको डर भी नहीं लगेगा। और दोस्तों नंबर तीन है सही दिशा का चयन। सोते समय खासकर यह ध्यान दें कि आपका सिर उत्तर की ओर न हो, क्योंकि सोने की सही दिशा दक्षिण मानी गई है, यानी कि पैर उत्तर दिशा में और सिर दक्षिण दिशा में होना चाहिए। वैज्ञानिक भी इसे सही मानते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपका कोई प्रश्न है तो वो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों, हमारे इस YouTube channel Acchi Tips को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का आइकन है उस पर भी क्लिक कर लें ताकि नए नए वीडियो आप सबसे पहले देख सकें।